Hello students, welcome to DSEG Home Classes, a digital initiative by Director of School Education Jammu. Dear student of class 5th subject English. बच्चों ये जो इमेज पिक्चर दिख रही है आपको इसे देखिए। इसमें देखिए कि एक बहुत बड़ा आदमी है और उसके चारों तरफ हमें छोटे-छोटे आदमी दिख रहे हैं, कुछ घोड़े हैं और कुछ जो लोग हैं वो सीढ़ी चढ़ के गुलीस के ऊपर चढ़ रहे हैं। तो ये जो बहुत बड़ा सा आदमी दिख रहा है हमें, ये है गुलिवर, और ये जो छोटे-छोटे लोग दिख रहे हैं ये हैं लिलीपुटियंस। तो बच्चों आज हम एक Short Story पढ़ेंगे जिसका नाम है GULLIVER AMONG THE LILLIPUTS। ये चैप्टर नंबर 3 है आपकी टेक्स्ट बुक का। तो इसे हम रीड करते हैं। सबसे पहले GULLIVER AMONG THE LILLIPUTS जो है ये एक स्टोरी है जो GULLIVER TRAVELS में से ली गई है। GULLIVER TRAVELS जो है ये बुक का नाम है जिसे Jonathan Swift ने लिखा हुआ है। इसमें और भी बहुत सी स्टोरीज़ हैं और ये जो GULLIVER AMONG THE LILLIPUT है और लिटिल पीपल है, या ये भी एक उसमें से ही ली हुई Short Story है। लिलीपुट्स हो गया लिटिल पीपल, छोटे-छोटे लोग। सबसे पहले introduction. GULLIVER TRAVEL has been written by Jonathan Swift and is the story of the various adventures of Lemuel Gulliver, who is basically the narrator and the protagonist in this book. तो GULLIVER TRAVELS जो बुक है इसे Jonathan Swift ने लिखा हुआ है। इसमें और भी बहुत सी स्टोरीज हैं एडवेंचर के बारे में। एडवेंचर हो गए साहसिक कार्य, उनके बारे में है, जिन्हों जिसमें जो लेम्यूल गुलिवर हैं वही जो है नरेटर भी हैं और प्रोटागनिस्ट, प्रोटागनिस्ट हो गया जो हीरो हैं वो ही हैं, वही इसमें जो है एक्सप्लेन कर रहे हैं सब कुछ। तो Jonathan Swift जो हैं ये बर्न हुए थे 1667 में एंड डाइड ऑन 1745 में। तो ये जो इमेज दिख रही है आपको ये Jonathan Swift हैं। सबसे पहले इनके बारे में पढ़ते हैं हम। Jonathan Swift जो हैं आयरिश ऑथर एंड जर्नलिस्ट थे, the foremost prose satirist in the English language. Swift best known work is GULLIVER'S TRAVEL, जो उनका सबसे अच्छा काम जो माना जाता है इन्होंने जो किया है वो है GULLIVER TRAVELS, जो बुक लिखी है 1726 में। Swift was born in Dublin on November 30 1667 and he studied at Kilkenny Grammar School 1674 to 82 and at Trinity College in Dublin 1682-89, receiving his BA in 1868 and MA in 1692. तो बच्चों ये Jonathan Swift हैं जो इन्होंने सबसे अच्छा जो इनका काम जो है माना जाता है वो GULLIVER TRAVEL जो इन्होंने बुक लिखी है, जिसमें से हम जो एक Short Story जो आज पढ़ने जा रहे हैं GULLIVER AMONG THE LITTLE PEOPLE और the GULLIVER AMONG THE LILLIPUT।
इसमें क्या है, ये जो आपको एक शिप सा दिख रहा है, ये एक शिप होता है, इसका नाम है एंटीलोप। इसमें जो GULLIVER हैं वो ट्रैवल करते हैं। सबसे पहले रीड करते हैं क्या है story. GULLIVER AMONG THE LITTLE PEOPLE. GULLIVER Travel recounts the story of Lemuel Gulliver, an Englishman trained as a surgeon who narrate the adventures that befall him on his sea voyages. The story is set in early 18th century England. His ship called the Antelope witnessed a first storm. He, however, swims safely to shore and soon fall asleep. He wake up to find himself tied to the ground with small pieces of thread. Read out the story to find out what happened next. GULLIVER Travel जो है उन्हें ही लेमुअल GULLIVER भी कहते हैं, जो एक सर्जन थे, वही इस स्टोरी के बारे में बता रहे हैं। उन्होंने बहुत सी जो है समुद्री यात्राएँ की हुई हैं। एटीन सेंचुरी इंग्लैंड में एक उनका जो शिप है उसका नाम है एंटीलोप। एंटीलोप जो है ये शिप का नाम है। एक बार क्या होता है कि वो समुद्री यात्रा कर रहे होते हैं इसी एंटीलोप शिप से, तो उसका उनका एंटीलोप नामक जहाज़ जो है भयानक तूफान में गिर जाता है, किंतु वह तैरते हुए जो है सुरक्षापूर्वक एक तट पर पहुँच जाते हैं और वहाँ शीघ्र से ही सो जाते हैं। और जब वह जागते हैं तो देखते हैं कि वह जो है छोटे-छोटे धागे के छोटे-छोटे टुकड़ों के साथ ज़मीन से बंधे हुए हैं। इसके बाद आगे क्या होता है ये सब जानने के लिए हम कहानी जो है पढ़ते हैं। Once a ship called the Antelope was on its way to the South Seas. There were 30 sailors in it with a captain and a doctor. The ship was sailing near a rock. एक बार जो एंटीलोप एक समुद्री जहाज जो है वो दक्षिण सागर की तरफ अपनी यात्रा पर था। इसमें जो है एक कप्तान होता है, एक डॉक्टर सहित उसमें तीस जो है और आदमी होते हैं। जहाज जो है एक चट्टान के समीप से गुजर रहा होता है, एक बड़ा सा रॉक होता है उसके समीप से गुजर रहा होता है। All of sudden there was a storm with rain and thunder. अचानक से क्या होता है, वहाँ पे वर्षा होती है और जो बादल हैं वो गरजते हैं ज़ोर ज़ोर से और तूफान आ, आने लगता है। The sea roared, the wind blew and the waves rose high. समुद्र गर्ज ऐसा शोर करने लगता है, तेज हवाएँ जो हैं चलने लगी और जो लहरें हैं वो ऊँचे उड़ने लगी। The sea roared, the wind blew and the waves rose high. The ship struck the rock and broke into two. जहाज जो है वो उस बड़े से चट्टान से, उस राख से टकराया और टूट के उस जहाज के उस एंटीलोप के दो हिस्से हो गए।
यहाँ पे इमेज है, यहाँ पे देखो ये जो छोटा सा आदमी आपको दिख रहा है, ये ऐसे इमेज है इसमें। तो ये जो गुलिवर दिखाया हुआ है वो जो है कर रहे हैं, जहाज़ को चला रहे हैं। इसमें दिखाया हुआ है कि अचानक से जो है थंडरिंग होती है और जो है समुद्री लहरें उठती हैं और जो जहाज़ है, जो एंटीलोप है, वो टूट के दो हिस्सों में हो जाता है। तो दूसरी साइड आपको दिख रहा है कि जो जहाज़ है वो छोटे छोटे पीसेस में टूट गया है। The sailor jumped into the sea. Only one man reached the shore and saved himself. We, he was the ship's doctor, Lemuel Gulliver. तो क्या होता है जब जो जहाज़ है वो टूट जाता है छोटे छोटे पीसेस में, इसमें क्या हुआ फिर जो सभी जो हैं सभी समुद्र में जंप मार देते हैं, सिर्फ एक आदमी ऐसा होता है जो तट पे समुद्र के साइड पे पहुँच पाता है। और वो कौन होता है? जो डॉक्टर हैं, जो सर्जन है, लेम्यूअल गुलिवर, जिनके बारे में हम पढ़ रहे हैं, जिनके बारे में ये पूरी स्टोरी है। Gulliver found himself all alone on an island. He left the seashore and walked for some time across open field. Then he lay down on the soft grasses. He was very tired and soon fell asleep. तो जब गुलिवर जो है वो तैरते हैं, वो स्वयं को एक टापू पर बिल्कुल अकेला उन्होंने पाया। उन्होंने देखा कि उस समुद्र तट को छोड़ा और कुछ समय तक वो खुले खेतों पे आर पार घूमते रहे। फिर वो उन्होंने क्या किया, वो जो घास था, सॉफ्ट सा कोमल कोमल घास, उस पर आके लेट के वे अपने आप बहुत सा थका हुआ महसूस कर रहे थे और शीघ्र ही उन्हें जो है वहाँ पे नींद पड़ गई। He woke up early in the morning. He wanted to get up, but he could not move his arms or legs. They were tied to the ground with strings. तो जब सुबह वो जल्दी जाग गया तो वह ऊपर उठना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने देखा कि जो उनकी बाजू हैं और जो टांगे हैं वो उनको हिला नहीं पा रहे हैं। स्ट्रिंग्स होता है रस्सियाँ, तो वो जो रस्सियों के साथ उन्हें दोबारा उनको जो है ज़मीन के साथ उन्हें बांधा हुआ था और वो बिल्कुल भी जो है मूवमेंट नहीं कर पा रहे थे। He said to himself, oh, I cannot move my arms or legs. They are tied and some animals is moving on my body. It is walking to my face. What animal can it be? वो स्वयं से कहते हैं, ओह, मैं अपनी बाजू या टांगे हिला नहीं पा रहा हूँ। उन्होंने देखा कि वह बंधे हुए हैं और कुछ जानवर जो है उनके शरीर के ऊपर, उनकी बॉडी के ऊपर घूम रहे थे। ये मेरे चेहरे की तरफ जो है उनके फेस की तरफ चल के आ रहे थे और वो कौन सा जानवर हो सकता है, what animal it can be, ये कौन सा जानवर जो है हो सकता है।
यहाँ पे देखिए जब गुलिवर जो है वो समुद्र में जो गिर जाते हैं तो वो कोशिश करते हैं तैरने की, क्योंकि उन्हें तैरना आता है। वो तैरते हुए दूसरी साइड दिखा हुआ है वो आपको कि वो एक टापू पे पहुँच जाते हैं, अपने आप को बिल्कुल जो है अकेला सा महसूस करते हैं। यहाँ पे दूसरी साइड आपको दिखाया हुआ है इमेजेस में कि जो है गुलिवर जो है बिल्कुल अकेले हैं। यहाँ पे देखो यहाँ पे एक साइड दिखाया हुआ है कि जो गुलिवर जो है जब एक अकेले से जगह पहुँच जाते हैं टापू पे और जो कुछ लोग जो हैं उनको रस्सियों से बाँध देते हैं, कुछ जो हैं उनके ऊपर, उनकी बॉडी के ऊपर चढ़ रहे होते हैं, कहीं उन्हें सीढ़ियाँ लगाई होती हैं, कुछ उनके फेस के ऊपर चल रहे होते हैं। तो ये दूसरी साइड ये दिख रहा है कि इस इमेज में जो ये लोग हैं ये बिल्कुल छोटे हैं, इन्हें हम लिलीपुटियंस कहेंगे। It was a tiny man only six inches tall. In a short time, there were dozens of little men on Gulliver's body and there were many more around him. Some among them carried bows and arrows. Gulliver was in Lilliput, the country of tiny men. He wanted to get up. He said to himself, These strings are not thicker than thread. I can easily break them and free myself. तो उन्होंने देखा कि वह एक छोटे से, बहुत ही छोटे से आदमी थे जिनकी जो हाइट है लगभग छः इंच की थी, इतने लंबे थे वो। थोड़े ही समय में वहाँ पे दर्जनों जो है छोटे छोटे आदमी गुलिवर के शरीर पर जो है चढ़ के आगे और उसके चारों तरफ़ अनेक और भी आदमी आगे। उनमें से कुछ ने कमान, बोझ हो गए कमान और एरोज हो गए तीर। कुछ ने कमान और तीर जो है उठाए हुए थे और जो गुलिवर लिलीपुट में था उन्होंने जो नन्हे लोगों का देश था, जो लिटिल मैन कंट्री थी, बहुत छोटे छोटे लोग वहाँ पे रहा करते थे। He wanted to get up, he tied to himself. These strings are not thicker than thread. I can easily break them and free myself. तो वह उठना चाहते थे, उसने स्वयं से ये कहा। उसने देखा कि जो रस्सियाँ हैं धागों से अधिक मोटी नहीं हैं, तो उनको लगा कि मैं इन्हें आसानी से जो है वो तोड़ सकता हूँ और अपने आप को जो है वो मुक्त कर सकता हूँ, इन रस्सियों से आज़ाद कर सकता हूँ। उसने कोशिश की कि मैं इन धागों को तोड़ के जो है फ्रीली जो है इजली जो है फ्री हो सकता हूँ। He broke one or two strings and was able to move his left arm a little. He tried to catch some of the little men, but they all slipped through his fingers and ran away. Then there was a loud shout, and little arrows came and hit Gulliver all over his body.
उसमें से एक दो रस्सी उन्होंने तोड़ दी और जो उनकी जो लेफ़्ट आर्म थी, बाईं जो बाजू थी, उसे थोड़े से हिलाने में वो कामयाब हुए। उन्होंने कोशिश की, वो उसमें जो है सक्सेसफुल हुए। उसने क्या किया, फिर छोटे छोटे कुछ लोगों को पकड़ने का प्रयास किया, लेकिन वो इतने छोटे थे, उसकी उंगलियों में से फिसल गए और वहाँ से भाग निकले। They were sharp and painful, Gulliver said to himself, these arrows are very painful and I won't try to break any more strings, but how can I free myself? तब वहाँ पे एक ऊँचा शोर हुआ और छोटे छोटे जो है तीर आए और गुलिवर के पूरे शरीर पर लगने लगे और वो तीर जो है इतने तीखे थे, इतने तेज़ थे, जिसे गुलिवर जो था उसकी बॉडी में दर्द होने लगा, पीड़ा होने लगी। तो गुलिवर ने जो है अपने आप से कहा कि ये तीर जो है मुझे बहुत दर्द दे रहे हैं, इनसे मुझे बहुत पेन हो रहा है और मैं जो है अब इन अधिक रस्सियों को जो है तोड़ने का प्रयास नहीं करूँगा। उनको लगा कि अगर मैं और रस्सियाँ तोड़ूंगा तो ये जो लोग हैं मेरे पे और ज़्यादा जो है तीर जो है मारेंगे, जिससे जो है मैं ये जो दर्द है उसे बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ, परंतु मैं स्वयं को मुक्त कैसे कर सकता हूँ इसके बारे में जो है वो सोचने लगे। तो बच्चों ये थी short story Gulliver among the little people, जिसका हमने Part-1 पढ़ा। आई होप आपने एंजॉय किया होगा स्टोरी को। अगला जो इसका पार्ट है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे।